नमस्कार साथियों, मैं SN Shah SN Shiksha channel पर आपका स्वागत है। साथियों, आज हम bargad bonsai में wiring करेंगे और इसके बारे में जानेंगे। साथियों, हम कुछ इलेक्ट्रिक वायर लिए हैं, आप देख सकते हैं। यह कई थिकनेस में हो सकता है और कोई मोटा हो सकता है, पतला हो सकता है और आपको जिस प्रकार का काम हो वैसा आप बाज़ार से ख़रीद सकते हैं। यह 2 महीना पूर्व हमने इसे लगाया था, आप देख सकते हैं, इसे रिपोर्ट किया था और इसमें आप ब्रांच निकल आया है और इसे हम wiring करेंगे आप, और इसे हम wiring कर देते हैं, जिससे क्या होगा कि इसका रूप जो है अच्छा होगा, क्योंकि यह सीधे ऊपर की ओर जा रहा है और इसे हम नीचे झुकाएंगे। तो चलिए हम इसे शुरू करते हैं wiring करने के लिए। यह इलेक्ट्रिक वायर से एल्युमिनियम का वायर है, आप तांबा का भी वायर ले सकते हैं। तो इसे मिट्टी में हम लगाते हैं और इसे ब्रांच में मोड़कर हम इसे झुकाने का कोशिश कर रहे हैं। यह आसानी से, क्योंकि यह कोमल है और यह आसानी से झुक सकता है। तो देख सकते हैं, हम इसमें धीरे धीरे इसे लगाने का कोशिश कर रहे हैं और इसे मोड़ देंगे नीचे की ओर, जिससे इसका जो रूप होगा कुछ अलग होगा। bonsai का रूप इसे देंगे, क्योंकि यह सीधे ऊपर जाएगा और बड़ा हो जाएगा। इसे हमें bonsai के रूप में बनाना है, इसीलिए इसे हमें झुकाना पड़ता है। उसके लिए हमें तार का सहायता लेना पड़ता है और इसे हम झुका रहे हैं। साथियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तो इसे हम झुका देते हैं और इसके बाद पत्ता जो है इसका लीफ, इसे हम रिमूव कर देंगे, इसे कट कर देंगे, जिससे इसमें छोटा छोटा लीफ निकले, पत्ता निकले और देखने में खूबसूरत लगे यह bonsai. इसके लिए हम यह वीडियो बनाने में लगभग 2-2 महीना, 4-4 महीना लग जाता है दोस्तों।
तो इसे हम झुका दिए हैं और फिर दूसरा को झुकाने का कोशिश कर रहे हैं। यह आसानी से झुकेगा क्योंकि एकदम इसका डंठल जो है मुलायम है। इसे सावधानी पूर्वक लगाकर इसे नीचे की ओर हम जिधर मोड़ेंगे उधर मुड़ेगा और जब यह फिक्स हो जाएगा या डंठल जो है इसका ब्रांच जो है टाइट हो जाएगा और इसमें फिर नया कोपल छोड़ेगा तो हम फिर इसका वीडियो फिर बनाएंगे। तो इसको हम पहले इसका wiring अच्छा से कर लेते हैं, इसके बाद हम रिमूव करेंगे। तो चलिए सभी का अलग अलग हम ब्रांच का wiring करते हैं। आप देख सकते हैं किस प्रकार से हम मिट्टी में फंसा दिए और ब्रांच में मोड़ कर इसे झुका रहे हैं। बिल्कुल आसान है करना, लेकिन धीरे धीरे जिससे यह कोमल ब्रांच टूटे नहीं, तो हम इसे कर लेते हैं। और इसके बाद हम इस लीफ को जो है कटर के सहायता से हम कट कर देंगे। तो यह करीब करीब हम झुका दिए हैं, आप देख सकते हैं। और इसमें जो नया कोपल आएगा और देखने में, क्योंकि जब इसे हम रिमूव करेंगे तो इसमें एक जगह से चार चार कोपले निकलेगी। तो हम रिमूव, अब थोड़ा एक और रह गया है, इसे भी हम थोड़ा नीचे कर देते हैं। चलिए इसे ज़मीन में लगाए और ब्रांच में मोड़ रहे हैं। यह बिल्कुल आसान है, आप घर पर आसानी से इसे लगा सकते हैं। इसमें कोई ये इसका कटिंग से भी आप bonsai बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और किसी भी, चाहे पीपल का बनाइए, बोगनविलिया का बनाइए, एक ही मेथड काम करता है। तो आप देख सकते हैं। और यह लगभग 5 साल पुराना bonsai है और इसे हम कई बार रिमूव किए हैं। बड़ा बड़ा हो गया है, पौधा के समान हो गया है। और इसे इसका वीडियो भी पहले भी आ चुका है, आप चैनल पर जाकर आप इसे देख सकते हैं।
क्योंकि सारा वीडियो या तो प्ले स्टोर में या चैनल पर जाकर आसानी से आप इसे देख सकते हैं। इससे पहले भी हम इसका वीडियो अपलोड किए हैं और आप इसे अब हम इसे रिमूव कर देते हैं कटर के सहायता से, क्योंकि यह पत्ता जो है आप देख सकते हैं बड़ा बड़ा हुआ है और जब इसका रिमूव करेंगे तो पत्ता धीरे धीरे छोटा हो जाएगा। और बहुत सारा हम bonsai पर वीडियो लाने वाले हैं, आप इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले, जिससे मेरा वीडियो पहले आपके पास पहुंचे। तो इसे हम रिमूव कर दिए हैं और अब इसे हम एक जगह रख देंगे, क्योंकि जब इसमें फिर पुनः ब्रांच निकलेगा तब फिर इसका वीडियो आपके पास हम लेकर उपस्थित होंगे। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, आप खुद का bonsai बनाइए। साथियों, करीब करीब हम यह रिमूव कर चुके हैं पत्ता को, आप देख सकते हैं। और मेरा यह वीडियो यहीं कंप्लीट होता है और इसे हम मोड़ दिए। साथियों, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने घर में bonsai बनाइए और शोभा को बढ़ाइए। साथियों, जय हिंद, जय भारत, फिर मिलेंगे।